नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त चंद्रकांत हाजिर एक नए के साथ। स्वागत है आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल में। आज का वीडियो उन सभी दोस्तों के लिए जो एसबीआई का नया CSP लेना चाहते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताने वाला हूँ CSP लेने से क्या-क्या फ़ायदे होंगे, क्या-क्या नुकसान होंगे, कितना खर्चा आता है, कितना इन्वेस्टमेंट लगेगा, पूरी बातें इस वीडियो के माध्यम से आज मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो करते शुरुआत। शुरुआत करने से पहले करता हूँ आपसे गुजारिश कि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं है सो प्लीज़ कर दीजिए और इस साइड वाली घंटे को भी दबा दीजिए, जिन्होंने किया उसका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, पहले हम बात करेंगे CSP के फ़ायदे के बारे में। दोस्तों, CSP लेने से आपको आपके शहर में, गांव में आपको एक काम मिलेगा, साथ में दोस्तों समाज में आपकी एक वैल्यू रहेगी और जितना ज़्यादा आप काम करोगे उतना ज़्यादा कमीशन मिलेगा और दोस्तों बैंक का नाम मिलेगा। और दोस्तों कस्टमर के आप अकाउंट ओपन कर सकते हो, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हो, एटीएम से विड्रॉल कर सकते हो, डिपॉजिट कर सकते हो, विड्रॉल दे सकते हो, आरडी ओपन कर सकते हो, बहुत सारी जो बैंकिंग की सेवाएं आपके CSP आउटलेट के द्वारा आप दे सकते हो। दोस्तों, अब हम बात करेंगे इन्वेस्टमेंट के बारे में। इन्वेस्टमेंट आपको लगेगा 2 लाख रुपए। 1 लाख रुपए लगेंगे आपको लैपटॉप खरीदने के लिए, बायोमेट्रिक खरीदने के लिए, प्रिंटर खरीदने के लिए, लाइट कलेक्शन लेने के लिए, बेचने का कलेक्शन लेने के लिए और सीसीटीवी लगाने के लिए, स्टेशनरी लेने के लिए आपको 1 लाख रुपए सेटअप के लिए 1 लाख रुपए खर्चा आएगा। और साथ में दोस्तों 1 लाख रुपए जो लगेगा वो कैश के लिए, जो CSP चालू होने के बाद आपको कैश रखना पड़ेगा, डेली आपको 1 लाख रुपए कैश रखना पड़ेगा, इसके लिए 1 लाख रुपए लगेगा। शुरुआत में आपको 2 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट लगेगा। दोस्तों, अब हम बात करेंगे CSP के नुकसान के बारे में। दोस्तों, हमारा जो एक CSP है एसबीआई के 2-3 अधिकारी के बराबर काम करता है और साथ में दोस्तों उसको रूम रेंट देना पड़ता है, लाइट बिल पे करना पड़ता है, बीएसएनएल का बिल पे करना पड़ता है, जो पेट्रोल का खर्चा रहता है और दोस्तों स्टेशनरी का खर्चा रहता है, ये सारा खर्चा उसको हर महीने आता है। और SBI BC द्वारा उसे टारगेट दिया जाता है, एसएससी का टारगेट दिया जाता है, उसको भी पूरा करना पड़ता है। उसको पूरा नहीं करेगा CSP तो उसका CSP सेंटर बंद भी हो सकता है, तो उसको भी पूरा करना पड़ता है। और साथ में दोस्तों कोई बंदा हमारे पास कैश विड्रॉल के लिए आए, उसका ट्रांजेक्शन फेल हो जाए और उसके बंदे से खाते से पैसा कट जाता है, तो जो इशू होता है और जो कस्टमर को संभालना पड़ता है, वो जो समस्या आती है और कस्टमर को जो प्रॉब्लम को सॉल्व करना पड़ता है, ये भी समस्या का सामना हमें करना पड़ता है दोस्तों। तो ये सारा समस्या, ये सारा खर्चा हमें करना पड़ता है। दोस्तों CSP का महीने का कमीशन देखिए और खर्चा देखिए तो सोचिए दोस्तों, कोई CSP डेली 30-40 ट्रांजेक्शन करता हो, उसका आराम से कमीशन 15,000 के आसपास आएगा, आराम से आएगा। और साथ में दोस्तों हम खर्चा को देखें तो दोस्तों पेट्रोल का खर्चा आएगा, जैसे मेरी सी जो ब्रांच है 20 किलोमीटर दूरी पे है, तो मुझे पेट्रोल का खर्चा आ रहा है 2500 रुपये। और साथ में दोस्तों मेरा जो लाइट बिल आ रहा है 1500 रुपये लाइट, लाइट बिल आ रहा है।
और रूम रेंट जो आ रहा है मुझे तीन हज़ार रुपये मेरा रूम रेंट है। और साथ में दोस्तों मुझे स्टेशनरी का खर्चा जो आ रहा है एक हज़ार रुपये आ रहा और जो इंटरनेट का बिल है आराम से मुझे एक हज़ार रुपये, मैं कम से कम बता रहा हूँ आपको। तो इतना सारा जो हम खर्चे को देते टोटल मारे तो नौ हज़ार के आसपास मुझे खर्चा आ रहा है हर महीने। और जो पेमेंट बन रहा है, पेमेंट बन रहा है पंद्रह हज़ार रुपये पेमेंट बन रहा है, तो उसमें से हम खर्चे को माइनस करें तो हमारा छः हज़ार रुपये बच रहा है। तो सोचिए दोस्तों, एक कोई CSP ओपन करेगा, दो लाख रुपए इन्वेस्टमेंट कर, करेगा और साथ में दोस्तों करने के बाद उसके डेली के तीस चालीस ट्रांजेक्शन होते हैं और होने के बाद उसका जो कमीशन बनता है पंद्रह हज़ार रुपये और उतना जो डेली का खर्चा आता है उसका नौ हज़ार रुपये, तो उसको छः हज़ार रुपये बैलेंस रहेंगे। तो आपको एक CSP लेना है आपको और CSP में काम करना है। आपके डेली के तीस चालीस ट्रांजेक्शन होते हैं तो उतना आपको कमीशन मिलेगा और कमीशन खर्चा निकाल के आपको इतना इतना कमीशन आपको बैलेंस रहेगा। तो ये सोच समझ के CSP लीजिए, ऐसा नहीं कि CSP कोई भी आएगा CSP लेगा। आप देखिए आपके एरिया को देखिए कैसा एरिया है क्या नहीं, उसके हिसाब से आप CSP खोलिए। आपकी डेली के सत्रह से ट्रांजेक्शन होना चाहिए, सत्रह से ट्रांजेक्शन होंगे तो आराम से आपको CSP ओपन करना ठीक रहेगा। तो आपके एरिया को देखते हुए आप CSP ओपन करिए। मैंने मेरी जो राय मैंने बताया दोस्तों, आराम से कोई भी बंदा नया CSP ओपन करेगा तो आराम से वो तीस चालीस ट्रांजेक्शन करता है। तो मैंने एक आ, थोड़ा सा अंदाज़ लगाया और इसके हिसाब से मैंने टैली किया। और दोस्तों हम बात करेंगे दोस्तों कमीशन, जो आपका कमीशन बनता है, जैसे आपका सौ रुपये कमीशन मिल गया तो जो बीसी जो कंपनी आपको CSP देती है वो ट्वेंटी, थर्टी या फोर्टी परसेंट कमीशन काट के पे करती है। जैसे सौ रुपये का जो आपका पेमेंट बन गया तो बीस रुपये, तीस रुपये, चालीस रुपये काट के आपको बैलेंस वाला जो पेमेंट पे करती है, तो ये कमीशन आपको मिलता है। आप CSP में आने के बाद आपको एससी का टारगेट दिया जाएगा, आपको आठ बजे से लेकर आठ बजे तक काम करना पड़ेगा, आपको डेली के ट्रांजेक्शन करना पड़ेगा। तो इस प्रकार कुछ मुझे जानकारी बताना था, आप सोचिए समझिए CSP लेना है तो, और आप अच्छी कंपनी से बात करिए। मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं और वीडियो देख लीजिए CSP किस प्रकार लेना है और CSP लीजिए दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद जय भारत।